हाई गाईज सो वेलकम तो आवर यूट्यूब फामिली वन्स अगेन आज की जो वीडियो होने वाली वह बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली आप सबी के लिए यह जो वीडियो है काफी हेल्फुल होएगा उन बचों के लिए जो इन फ्यूचर यूएस के लिए देखना च मैं आपको इस वीडियो के थूदे पाऊं ठीक है सो जादा टाम को कराब नहीं करेंगे इस पॉइंट टो पॉइंट बात करते हैं वीडियो में वेलकम करते हैं अपने भाई का जिसका नाम है जै और है इस फ्रॉम माइब गुजरात तो है इस दगार ब्रदर इस और अभी मुझे वानना हा है यार नॉर्मली जैसे मैं अभी युके में हूं भाई अमेरिका में है ठीक है और भाई भी वहाँ पर आज स्टूडेंट गया इसलिए मैं यह वीडियो कर रहा हूं भाई को प्रॉपर एक्सपिरियंस है वहां का वर्किंग कल्चर का इचन एवरिटिंग सो जस्ट बिगिन करते हैं कि किस टाइम पर आप युएस में गए और कैसे अपने युनिवर्स्टी के सलेक्शन की क्या इंपॉर्टेंट पार्ट रहता हूं मैं और मैं एक कंसल्ट अन्सी के थ्रू गया था सो बेसिकली युएस में ऐसा होता है कि तुम जो को सिलेक्ट करते हो वो काफी मैंटर करता है कि तुम कितने टाइम कंट्री में रह पा होगे कुछ को तुम को कम वारिडिटी देगी युएस वीजा की और कुछ को सिस्यादा देगी तो यह रिकमेंडेट है कि स्टेम कोर्स लेना चाहिए साइंस टेक्नोलोजी इंगिनियरिंग मैंस को जो कि तुम दो साल पड़ सकते हो प्लस तीन साल का तुम वह राउड होता है नॉन स्टेम कोर्स में सिर्फ एक ही साल का वक परमेंट होता है तो वह इंडिया में ख़तम करो और हायर लेवल ओफ एड्युकेशन के लिए युएस जाओ युएस जो आपकी वहां पर कितने फीज लगी है जब आप वहां पर गए थे युनिवर्स्टी में फॉर फुल कोर्स आपके सो बेजिकली कोलेज की कोर्स वहां पर बहुत ही वेरी करती है कुछ बहुत अफॉर्डिबल एकोनॉमिकल होती है कुछ बहुत ज्यादा एक्सपंसिव होती है मेरे खुद की 60,000 डॉलर सब्सक्राइब होती है तो भाई फर्स्ट अफॉल मैं यह क्लियर करना चाहँगा कि जो यू ऐसे है जिस्ट आप नॉमल नहीं कह सकते लाइक यह नॉट इक्वल तो लाइक कनेडा और यूके आना है उस्ट्रेलिया जाना है क्योंकि जैसे कि आपको पता है यूस एक अलग लेवल की कंट्री है ठीक है अगर आप अपना इधर देखते हो यूके यूरोप की कंट्री या कानेडा ऑस्ट्रेलिया भी देख रहे हो अल्मोस्ट नियर बाउट 20 की नियर बाउट फिनिश हो जाता है बजट बट अगर आप यह वैसे प्लैन कर रहे हो तो भाई अल्मस् कि अगर यूद्ध करता है अधर कोई सेंट फ्रांसिस्कों अगरा है तो महां पर न्यूयॉक वगएरा है तो महां का लिविंग एक्स्पेंस और वह सब रहे हों तो थोड़ा आउट्सकर्ट में तो अधर कॉलेज इस ती भी है और मुह लिविंग कोस्ट भी इक्वनोमिक उस पे तुम्हारा फीज का और बज़ट उस पर कोर्स कैसा है यह सब कुस मैटर करता है तो यह होगी कोर्स की बाते कोर्स में कितने सारे मॉडिल्स हैं आपको और मतलब जो आपका पढ़ने कमा का तरीका जो आपने थोड़े दर मरे से पहले शेयर किया था क्या है जस एक् संधिक मेरे स्पेसिक कोर्स के लिए टोटल 12 पढ़ने होता है वह ट्वेल अक्यों सब्यक्त में कोई भी और में ले सकता हूं बजिकली मैं उट्वेल्स अबजेक्स चार समेस्ट इसमेस्टरमें तो फूर से वह तो मेरे पे चोईस होती है कि मुझे सबजेक्ट कैसे अहां तो अगर तो बाई बाई का कहना है कि जो मोडिल होते हैं वो सेल स्टुडेंट्स की वह अपने अकॉर्डिंग उसको एड़स्ट कर सेते हैं अपर्ट फर्म देट जो आप युनिवर्स्टी के त्यारी कर रहे थे उस टाम पर आपको कौन कौन से करने पड़े और इंग्लिस के लिजबिल्टी क्राइडरिया कैसी रही जब आप युएसे के प्रेपरेशन कर थे तो जब मैं जा रहा था तब कोवेड का स्पीर जिस्ट एंड हो रहा था तो काफी सारी उनिवर्सिटीज ने सब वेव कर दिये थे लिग जिया रिक्वार्मे होता है तो you can get a very good university but the thing is के सिर्फ तुम्हारे स्पोर्स पर मैंटर नहीं करता कोई भी उनिवर्सिटी में अदमिशन मिलना तुम्हारा work experience तुम्हारे like hobbies और तुम्हारा like inter extracurricular activities भी बहुत मैंटर करता है all right okay so English की eligibility criteria क्या है? English की usually seven plus bands और आपको अच्छा scholarship और it's easy to get in okay is it compulsory to do only ILTS or they can do anything like anything dealing or whatever basically हर university के अलग requirements होती है कुछ top universities होगी वो सिफ ILTS या TOEFL ही मांगेगी कुछ meet matire या go universities होगी there also there are a lot of opportunity and आपके पस different options भी available है अगर आप ILTS करने में घबराते हो तो it's not like big deal आप कुछ भी अपने another option ले सकते हो अपने university के requirement के according am I right exactly so that's the thing apart from it course मैंने आपको बता दिया main जो बात करते हैं कि as a student जैसे हम UK में है Canada का मुझे नहीं पता भाई USA का working culture share करेंगे so as a student आप कितना काम कर सकते हो और वहां पर मतलब क्या है process working का so working process basically ऐसा है के तुम after enrolling in the university आपको एक साल spend करना है just as a student आप एक साल काम नहीं कर सकते हो okay after one year you can start working and start study at the same time तो तुम दोनों चीज एक साथ तब करो after one year is there any restriction like 20 hours or 15 hours as well so 40 hours maximum होता है बाट उसे नीचे तुम कर सकते हो बाट उसे जादा 20 hours USA कि यह सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी जो कि यहां पर है आप 20 hours करते हो UK के अंडर के अंडर के अंडर कहीं पर अगर आप student हो तो आप सिर्फ legally 20 hours लागते हो उसे में 40 hours कर सकते हो but there is a one condition like in which course you are doing your master or whatever you have to do your job in same field is it exactly so that's the thing in that field में आपको job लेना पड़ेगा तब आप 40 hours कर सकते हो otherwise any job if you are doing any other kind of job like apart from your you know what related to study then it's countable like illegal yes तो वह यह एक प्रॉलम लगा मेरे को कि अगर आपको और जोब कर रहे हो तो वह एक काउंट होता है as a illegal job जैसे आप cash in hand बोल सकते हो जैसे यहां पर माना जाता है उस तरह से तो यह एक point ऐसा है apart from that I think हमने हर एक चीज़ कवर कि इसमें study का pattern कैसा वहां पर assignment work वगरा या मतलब किस पर जोर जादा देते हैं theoretical part पर देते हैं कि practical पर देते हैं पर हम दोनों के प्रोफेसर अलग है तो सेम कोर्स के लिए मेरा final exam एक project submission है और मेरे रूमेट्स का जो final exam है वो इन-person written exam है तो वो वेरी करेगा प्रोफेसर college और सब पर आप कि मतलब ऐसा कुछ culture टाइम है कि practical work जादा करते हैं या मतलब theoretical part जासे मारे इंडिया का culture है usually तुम research कर सकते हो जैसे कि आप कोई भी course के लिए selection कर रहे हो starting of the semester में तुमको choice मिलेगा कि मुझे ये course पढ़ना है ये professor से तो तुम अपने senior से बात करो कि ये professor कैसा था उसके exam लेने का तरीका कैसा था तो तुमको उसी प्रोफेसर के पास जाना चाहिए जहां पर थोड़ा ऐसा practical work जादा है instead of you know just theoretical instead of written paper exam के बदले तुम project वाला प्रोफेसर चूज करो यहां पर ऐसा कुछ नहीं होता है ज्यादा mostly आपको UK में भी और USA में भी आइधिक्स प्रोजेक्ट होएगा जो प्रेक्टिकली आपको उसको करना होगा मतलब exactly में जो कि आपको समझ भी ज्यादा लगता है अगर प्रेक्टिकल काम कोई भी करते हो तो यह प्लस पॉइंट अपर्ट फ्रम देट कैसा रहा आपको महां का वैदर का और रहने का एक्सपिरियंस दो साल का तो मैं न्यू यॉक सिटी में हूँ बेज़ तो बिदर काफी एक्स्ट्रीम है कभी भी बारिश और काफी एक्स्रीम कोल्ड बार्ट इसल गेट तो लिए न्यू यॉक तो अवर्थिं इस फैर लास्ट कोशन है अपने भाई भाई के एक्स्पिरियंस का जो की बहात ही तो उसका एक ही होता है कि मैं वहाँ पर इंकम के जनरेट करूंगा वहाँ जाने के बाद तो अवर जाने के बाद जाने के बाद So average income of USA, after completing your degree or before completing your degree like now you are doing 40-years It's like a full-time job, how much you are earning like just an average average it's not like you have to give Exactly just for average, salary, how much you can So abhi basically best my internship is. I am not a full-time period I am not a full-time employee I am an intern but at 40 hours per week so I earn around $3,000 but a full-time employee for the same position in the same period after completing your degree if I am in my company then I will get at least $70,000 to $80,000 so that's the difference brother whatever I noticed in UK nothing is like here possible like he's saying that if you completing your degree and if you are doing same field job then you you can get easily or like you can say at least minimum to minimum $60,000 to $70,000 as a salary per annum isn't yes so that's a very great thing for USA to bhai ni yaar bhot achse se samjhaya ap sabi ko jo bhai ki experience raha waha ka thik hai racism or whatever last question hai ki kaisa hai racism ka matlab kuch thoda sa kaisa hai waha pa se so mujhe 2 saal ho gaya and mujhe koji bhi abhi tak racism ka experience nhi huwa everyone is very nice bhoat diverse hai new york ka sab jaghah se hai loog diverse ka matlab bhai yehi hohtta hai diversity ka ki different country ke people maha pe ek saath rate hai aur ek saath kaam kerte hai to iska alag ka experience feel hoyega jab aap different different country ke loog ke saath kaam kerte ho rehenne ka aap ka culture joh rehenne ka hai na sabhi ka aapna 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 culture hai world me to mix hoke na ek bhoat acha environment bantah hai so I don't think personally yaha pe bhi racism ko liekr questions aate hai but woh dhekho itna jyada impactful nahi hota hai hem pe depend kertta hai kem saamne waale se deal kaisa kar raha hai am I right brother to aapko saamne waala e aapta hi usi tarese traete deega agar aap kisi ko uus way mein dekho ga tó aapko normal si baat hai koji bhi dekha so that's all about our video today košis kiya maine ki jitne jaada question ho sakte hai aapko bata pao bhai ki through throo ii ka real experience sabkuch aapko bata diya hai thanks a lot jay bhai aapka aapka experience करने के लिए अपने मॉम को मिलने के लिए UK में USA से अपने होलिडेस करने के लिए सेकेंड पार्ट करते हैं भाई के साथ जिसमें मॉम होंगे और जै भाई होएगा जिसमें यह आपको शेर करेंगे कि UK का एक्सपिरियंस कैसा रहा इनका as a visitor क्योंकि यह आयते visitor visa पे mom को इंडिया से बुलाया था इनका destination था so that's great thing thank you so much see you next video guys अगर आपको किसी भी एंगल से लगता है कि यह वीडियो आपको किसी भी तरह से helpful होते then please do subscribe my channel and hit the like button so that I'll make more videos for you जितने भी मैंने videos बनाया है सारे informative videos है भाई so आप चैनल पर जाके देख सकते हो जैसा भी आपको लगे just जो भी information आपको चाहिए do comments just below down the video and hit the subscribe button that's all thing I want bye bye see you next video